आप सबको नमस्कार। चार बज चुके हैं। आइए, आज तैंतीस लेक्चर हो गए। आज तैंतीसवां तैंतीसवां सोपान है। लगातार दो अप्रैल से ये ज्ञान गंगा बह रही है। उससे आप तो लाभान्वित हो ही रहे हैं, मुझे बहुत इसका लाभ प्राप्त हो रहा है। लॉकडाउन का पीरियड बड़े अच्छे ढंग से कट रहा है। बच्चे लोग पूछते हैं कि आपकी कोई परीक्षा है क्या, आप इतनी तैयारी करते हैं, इतना व्यस्त रहते हैं। तो मैंने कहा नहीं, ये एक प्रकार की परीक्षा ही है। तो आप सबको धन्यवाद, बड़े उत्साह से आप सब लोग सुन रहे हैं। पहले क्वेश्चन आंसर, जो क्वेश्चन थोड़े बहुत आए हैं उसके बारे में बताना चाहूँगा। सबसे पहले जो प्रश्न है वो मैं नीतू अग्रवाल का रखना चाहूँगा। नीतू अग्रवाल ने मीनियर्स डिसीज़ के बारे में पूछा है, ट्रीटमेंट के बारे में पूछा है। मीनियर्स डिसीज़ ये एक प्रकार से कान का रोग है, कर्ण रोग है, ये इनर ईयर डिसऑर्डर है और इसमें मुख्य लक्षण वर्टाइगो के बार बार एपिसोड आते रहते हैं। प्रारंभ में तो एक एक कर्ण में भी होता है, लेकिन बाद में दोनों कान इससे प्रभावित हो सकते हैं। स्मोकिंग, इन्फेक्शन और नमक खाने से इसमें वृद्धि होती है। इसका जो मुख्य लक्षण है वह है वर्टाइगो, चक्कर आना, हियरिंग लॉस, टिनिटस, कानों में विभिन्न प्रकार की साउंड सुनाई देना, नासिया और इम्बैलेंस। जैसा कि आप जानते हैं, वेस्टिबुलो कॉक्लियर नर्व कर्ण में रहती है। कॉक्लियर का नाम सुनने का है और वेस्टिब्यूल नर्व का काम है बैलेंस करना। तो कहीं ना कहीं वेस्टिब्यूल नर्व्स में इन्फ्लेमेशन हो जाता है और इनर ईयर के कुछ महत्वपूर्ण अंग इससे प्रभावित होते हैं। ऐसे लक्षण इसमें प्राप्त होते हैं। इसका ट्रीटमेंट बिल्कुल आप कर सकते हैं। इसमें शिरोधारा बहुत ही इफेक्टेड है। अश्वगंधा बलादि तैल की, अश्वगंधा बलादि तैल की शिरोधारा, ये मैंने बहुत रोगियों में कराया है, बड़ा लाभ प्राप्त होता है। इसके साथ कर्णपूरण भी करते रहें। कर्णपूरण मूर्छित तिल तैल से डेली कम से कम चार बूंद दोनों कर्णों में डालते जाएं, क्योंकि वायु का रोग है तो निश्चित इसमें स्नेह की आवश्यकता पड़ेगी। तीसरा मुख्य कर्म है नस्य कर्म। इसमें निरंतर नस्य कर्म वचा तेल से चार चार बूंद दिन में दो बार आप डालते रहें, इससे भी रोगी को लाभ प्राप्त होता है। औषधियों में टैबलेट नियो और अग्नितुन्नी बटी, नियो दो गोली सुबह शाम को या अग्नितुन्नी बटी, दोनों एक साथ नहीं देना है। रस औषधियों में वातकुलांतक, योगेंद्रस, गिलोय सत्व, वातकुलांतक साठ मिलीग्राम, योगेंद्र साठ मिलीग्राम और गिलोय सत्व दो सौ पचास मिलीग्राम, यह एक मात्रा ऐसे दो या तीन बार शहद के साथ या ब्राह्मी अवलेह के साथ या च्यवनप्राश के साथ देवें। इसके अलावा शुद्ध शिलाजीत का भी इसमें अच्छा रोल है। शुद्ध शिलाजीत 500 मिलीग्राम सुखोष्ण दुग्ध में घोल करके प्रातः एवं सायं दोनों टाइम इसका सेवन कराएं तो निश्चित है मेनियर्स डिसीज में लाभ प्राप्त होता है। सांत्वना शर्मा जी ने डायबिटिक न्यूरोपैथी, ये बिल्कुल आम व्याधि है, जिसको डायबिटीज़ है वो लेटर स्टेज में न्यूरोपैथी हो जाती है। खासतौर से दोनों पैरों में झुंझुनाहट, सुई चुभ होने जैसी वेदना और दाह जैसे लक्षण प्राप्त होते हैं। ये उपद्रव है डायबिटीज़ का और इसी को आशय अपकर्ष का उदाहरण भी दिया जा सकता है। वहाँ वायु का प्रकोप नहीं है, लेकिन वायु प्रकृतिस्थ पित्त को अन्य आशय में ले जा करके पित्त के लक्षण उत्पन्न करते हैं। तो यहाँ पर पित्तनाशक विरेचन कार्य न करते हुए वायु शामक चिकित्सा ही हमको इसमें करनी है। आप इसका ध्यान रखें। इसमें टैबलेट नियो और अग्नितुंडी वटी, क्योंकि ये वात पैत्तिक व्याधि है तो इसका भी प्रयोग आप करें। और मुख्य जो मेरा अनुभवजनित योग है वह है अतिबला और भूमि अमल की। अतिबला 100 ग्राम, भूमि अमल की 100 ग्राम योकुट कर लें, इसको रख लें। चार चम्मच ये दवा निकालें, चार कप पानी, एक कप बचे तब तक पकाएं। ऐसा एक कप सुबह शाम को इस काढ़े के सेवन से बहुत ही लाभ प्राप्त होता है। मैं फिर रिपीट करता हूँ, अतिबला और भूमि अमल की क्वाथ। इसका चूर्ण का भी प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा चंद्र प्रभावटी, ये लगातार कम से कम तीन महीने तक देवें तो निश्चित रूप से लाभ प्राप्त होता है। शुद्ध शिलाजीत में का भी प्रयोग इसमें लाभ करता है। 500 मिलीग्राम शुद्ध शिलाजीत उष्ण दुग्ध में घोल करके, एक कप दूध में घोल करके दिन में दोनों बार इसका सेवन कराएं तो इसमें डायबिटिक न्यूरोपैथी में लाभ प्राप्त होगा। और डायबिटीज़ कंट्रोल होना चाहिए तो डायबिटीज़ के जो ट्रीटमेंट चल रहा है उसको कंटिन्यू करते रहना चाहिए। अमित सिंह ने गाल ब्लैडर स्टोन के चिकित्सा के बारे में जानना चाहा है। मैं कई बार इसके बारे में बता चुका हूँ, फिर बता रहा हूँ। कुटकी चूर्ण 50 ग्राम, शतावरी 50 ग्राम, गोक्षुर 50 ग्राम और खीरा बीज 50 ग्राम, ये चार औषधियाँ हैं। इनको बारीक चूर्ण कर लीजिए और इसकी एक एक चम्मच दिन में दो या तीन बार पानी के साथ सेवन कराएं। चाहे तो आप इसकी बटी भी बना सकते हैं, घनसत्व भी बना सकते हैं, इसका सेवन करें, बहुत ही उपयोगी है। आप लगातार एक माह तक सेवन करेंगे, निश्चित रूप से गाल ब्लैडर स्टोन में लाभ प्राप्त होता है। सुमित जाधव ने carpal tunnel syndrome, carpal tunnel syndrome इसकी चिकित्सा के बारे में जिज्ञासा प्रकट की है। कार्पल टनल सिंड्रोम ये रिस्ट ज्वाइंट की व्याधि है। इसमें मीडियन नर्व का कंप्रेशन हो जाता है और जिसकी वजह से numbness, tingling sensation, weakness of the hand और दर्द ये लक्षण प्राप्त होते हैं। Numbness, tingling sensation, weakness of hand and pain, ये मुख्य लक्षण इसमें प्राप्त होते हैं। इस डिसीज का नाम है कार्पल टनल सिंड्रोम। चिकित्सा के रूप में इसमें बाह्य अभ्यंग, पत्रपिंड श्वेत, नाड़ी श्वेत, महायोगराज गुगुलु, औषधियों में एकांग वीर रस 125 मिलीग्राम, वातकुलांतक 60 मिलीग्राम, गिलोय सत्य 250 मिलीग्राम, ये एक मात्रा है। ऐसे दिन में दो या तीन मात्राएं इसमें सेवन करा सकते हैं। मोनिका मुटकर चिटनविश ने पैंक्रियाटिक कैलकुलस के बारे में जानना चाहे तो जो ट्रीटमेंट गाल ब्लैडर का है वही ट्रीटमेंट पैंक्रियाटिक कैलकुलस का है। पैंक्रियाटिक कैलकुलस अक्सर पैंक्रियाटिक डक्ट में उत्पन्न होती है और एक तरीके से कहा जाए तो ये हेपेटाइटिस जब क्रॉनिक अवस्था में पहुंचती है उस समय कैलकुलस की उत्पत्ति होती है और इसका कारण है ज़्यादातर अल्कोहल पीना, इसकी वजह से ये हो जाता है। चिकित्सा के रूप में जो गाल ब्लैडर का अभी अभी जो मैंने ट्रीटमेंट बताया वो दीजिए। इसके अलावा मूत्रल औषधियाँ जैसे वरुणादिक्वाथ, वरुणादिक्वाथ भी इसमें प्रयोग करें, लगातार प्रयोग करें, क्योंकि ये एक दिन में बीमारी होती नहीं है, ना एक दिन में ठीक होती है। लगभग दो तीन महीने तक ये उपरोक्त दोनों, वो चूर्ण जो मैंने चार औषधियों का योग बताया और वरुणादिक्वाथ, इसका प्रयोग करें तो निश्चित रूप से, और लाक्षणिक चिकित्सा, जो लक्षण रोगी में दिखाई दें वो लाक्षणिक चिकित्सा भी रोगी में करते रहना चाहिए। रितिका मंजुला ने incre increase urination due to prostate, बिल्कुल सही है, प्रोस्टेट जिनको होता है, प्रोस्टेट जिनकी बढ़ी हुई होती है, अक्सर साठ वर्ष के ऊपर के व्यक्तियों को ये रोग होता है, तो बार बार पेशाब करने की इच्छा उनकी होती है। तो निश्चित है इसका पहले आपको प्रोस्टेट का ट्रीटमेंट करना पड़ेगा। ये उपद्रव है यूरिनेशन बार बार होना। इसके लिए मैंने योग बताया था एक बार, फिर मैं बता रहा हूँ। मक्के के भुट्टे के ऊपर जो बाल होते हैं उनको कलेक्ट कर लीजिए, सुखा लीजिए और जला दीजिए। जलाने के बाद इसकी हज़ार हज़ार एम जी की कैप्सूलें बना लीजिए और इस कैप्सूल का दो कैप्सूल सुबह, दो कैप्सूल दोपहर, दो शाम को, दिन में तीन बार लगातार इक्कीस दिन तक सेवन कराएं। आप देखेंगे कि यूरिनेशन की जो प्रॉब्लम है धीरे धीरे कम होती जाएगी और प्रोस्टेट का जो बढ़ा हुआ है पोर्शन है वो भी धीरे धीरे कम हो जाता है। लगातार तीन से चार महीने तक ये दवा आपको देनी है। इसके अलावा जो और आप दे रहे हैं, नित्य प्रति जो आप ट्रीटमेंट दे रहे हैं वो भी आप देते रहें। ज्ञानेंद्र सहपाठी जी ने ऑस्टियोआर्थराइटिस के ट्रीटमेंट के बारे में पूछा है। तो ऑस्टियोआर्थराइटिस अर्थात संधिवात में सबसे बढ़िया ट्रीटमेंट जानुबस्ती, क्योंकि ज़्यादातर नी ज्वाइंट में ही ये प्रभावित होता है। जानुबस्ती, जानुबस्ती के बाद पत्रपिंड श्वेत, पत्रपिंड श्वेत के बाद जानुधारा करिए, जानुधारा, ये तीन प्रक्रियाएं जानू में करें। औषधियों में अश्वगंधा सौ ग्राम, शुंठी पचास ग्राम, पिपली पच्चीस ग्राम, ये योग तैयार कर लें और एक एक चम्मच दिन में दो तीन बार पानी के साथ सेवन कराएं। संभव हो तो अनुवासन वस्ती, मात्रा वस्ती दस मूल तेल की या प्रसारणी तेल की थर्टी एम एल सुखोषण करके भोजन के बाद ये वस्ती लगाएं। इसमें निरूह वस्ती देने की आवश्यकता यहाँ पर नहीं है। इसके अलावा शुद्ध शिलाजीत का भी उपयोग वातव्याधियों में, खासतौर से डिजनरेशन जितनी व्याधियाँ हैं, ये शिलाजीत बहुत अच्छा काम करती है, वो भी आप ऑस्टियोआर्थराइटिस में दें। मनोज अग्रवाल ने लो ल्यूकोसाइट्स के ट्रीटमेंट के बारे में पूछा है। तो लो ल्यूकोसाइट्स अर्थात ल्यूकीमिया, लुकीमिया के ट्रीटमेंट में ये एक प्रकार का वायरल इन्फेक्शन है, बोन मैरो की डिसीज़ है। जब बोन मैरो डिस्टर्ब हो जाती है तो निश्चित रूप से यह व्याधि पैदा होती है। ये कैंसर से भी बोन मैरो का कार्य प्रभावित होता है। इन्फेक्शन जल्दी हो सकता है ऐसे पेशेंट में, मुख में अल्सर हो जाते हैं। इसकी चिकित्सा जो शास्त्र में हलीमक की बताई गई है, वही चिकित्सा हम इसमें करना चाहिए। गुड़ुची स्वरस क्षीर शाहितम महिषम घृतम त्रिवताम स्निग्धो त्रिवत से हल्का विरेचन, उसके पहले आभ्यंतर स्नेहपान कराते हैं। माहिष माने भैंस के, भैंस का घृत गुड़ुची स्वरस से सिद्धित करना चाहिए। मान लीजिए 100 ग्राम भैंस का घृत है तो 400 सौ एम एल गुड़ुची स्वरस और 400 सौ एम एल दुग्ध। जब घृत शेष रहे तब तक पाक कराएं। इस घृत का सेवन 10-10 एम एल दिन में तीन बार कराएं। अगर यह नहीं करा पाते हैं तो गिलोय स्वरस, ताज़ा गिलोय स्वरस एक चम्मच लगभग पाँच एम एल और पाँच एम एल शहद, ये दिन में दो बार इसका सेवन कराएं, अत्यधिक लाभ प्राप्त होता है। इसके अलावा जो योग हम देते हैं खासतौर से ल्यूकीमिया में या ल्यूकोसाइट, ल्यूकोसाइट्स जो लो ल्यूकोसाइट उसको ल्यूकीमिया भी कहते हैं, इसमें स्वर्ण सूत शेखर रस 60 मिलीग्राम, शुद्ध काशीश 250 मिलीग्राम और मुक्ता प्रवाल पंचामृत 60 मिलीग्राम, गिलोय सत्व 250 मिलीग्राम। ये एक डोज है। फिर से मैं बोलता हूँ, स्वर्ण सूत शेखर रस 60 मिलीग्राम, शुद्ध काशीश 250 मिलीग्राम, मुक्ता प्रवाल पंचामृत 60 मिलीग्राम और गिलोय सत्व 250 मिलीग्राम। ये एक मात्रा है। ऐसे दिन में तीन बार शहद के साथ इसका सेवन कराएं। इसके अलावा इसमें संजीवनी वटी भी, कभी-कभी इसमें बुखार भी आ जाता है तो संजीवनी वटी और अमृतारिष्ट का प्रयोग भी आप इसमें करा सकते हैं। प्रदीप विश्वकर्मा जी ने वेरिकोज वेन्स के बारे में पूछा है। नमिता कुलश्रेष्ठ जी ने भी वेरिकोज वेन्स के बारे में पूछा है। इसके बारे में मैं कई बार चर्चा कर चुका हूं आपके साथ। पुनः आपको बता दूं कि इसमें विरेचन कर्म सर्वश्रेष्ठ चिकित्सा है। विरेचन कराएं त्रिफला घृत से या पंचतिक्त घृत से आभ्यंतर स्नेहपान, और विरेचन कल्प के रूप में कुटकी 20 ग्राम, निशोथ 20 ग्राम, छोटी हरड़ 20 ग्राम, इनका काढ़ा बना लें सौ एम एल और इसमें 40 एमएल के आसपास कैस्टर ऑयल मिलाएँ। अगर क्रूर कोष्ठी है तो इसमें इच्छा भेदी रस एक रत्ती से दो रत्ती मिला करके विधिवत विरेचन कराएँ। विरेचन कराने के बाद, संसर्जन कर्म कराने के बाद इसकी दूसरी प्रमुख चिकित्सा है रक्त मोक्षण। तो रक्त मोक्षण प्रायशः जलौका से कराएँ, जलौका उच्चारण प्रति तीसरे दिन दो दो जलौ कराएँ। आप अगर दोनों टांगों में हो या पिड़ियों में हो तो दोनों तरफ आप जो है एक साथ लगा सकते हैं प्रति तीसरे दिन। ऐसे कम से कम पाँच सिटिंग करें। पाँच सिटिंग करने से रोगी को निश्चित रूप से लाभ लाभ होता है। और इसमें ड्रग ऑफ चॉइस है आरोग्यवर्धिनी गिलोय घनबटी, दो दो गोली दिन में दो बार, ये अभी आप साथ में प्रयोग करें। रस औषधियों में सूत शेखर रस, शोथारी लोह और श्वेत परपटी, ये एक ये आप जो है दिन में दो या तीन बार शहद के साथ इसका सेवन कराएं। इस तरीके से वेरिकोज वेंस में निश्चित रूप से आपको सफलता प्राप्त होगी। रुचि साहू ने पूछा है, एक पेशेंट है उनका लो बीपी हमेशा रहता है, क्या करें? तो लो बीपी के लिए एकदम एग्जैक्ट दवाई नहीं है कि ये देने से तत्काल बीपी बढ़ जाए, लेकिन मेरा क्लिनिकल एक्सपीरियंस है इसमें बृहद्वात चिंतामणि, बृहद्वात चिंतामणि 60 मिलीग्राम, सिद्ध मकरध्वज 60 मिलीग्राम, ऐसी दिन में दो या तीन मात्राएं शहद के साथ चटाएं। दूसरा योग है रस सिंदूर और रसराज रस, रसराज रस 60 मिलीग्राम, रस सिंदूर 60 मिलीग्राम, और इसमें प्रवाल पिष्टी और मिला दीजिए क्योंकि रस सिंदूर काफ़ी गर्म होता है। प्रवाल पिष्टी 250 मिलीग्राम, और ये सुबह शाम इसका सेवन कराने से निश्चित रूप से बीपी में सुधार होता है। इसके अलावा अलावा निदानों पर जाइए, क्यों हो रहा है लो बीपी? क्या खाना कम खा रहे हैं? क्या डिहाइड्रेशन तो नहीं हो रहा है? किस वजह से लो बीपी है? कारणों का ज्ञान करके अगर चिकित्सा करेंगे तो निश्चित रूप से आपको लाभ ज़्यादा मिलेगा। लेकिन शुरू से ही जिसका लो बीपी रहता है तो उसकी चिंता मत करें। मैंने देखा है कई लोगों का हंड्रेड बाई सेवेंटी, कई लोगों का मैंने देखा है सेवेंटी बाई सेवेंटी इस टाइप का होता है, लेकिन शुरू से रहता है, इसलिए उनको कोई तकलीफ नहीं होती है। लेकिन फिर भी सावधानी तो उनको रखना ही चाहिए। पूनम कैलेरीमन ने बच्चों में शैया मूत्र, रात्रि में जो मूत्र प्रवृत्ति हो जाती है बच्चों में, उसके बारे में जानना चाहे। इसमें अग्नितुंडी बटी या नियो एक एक गोली दिन में दो या तीन बार दें, इसमें निश्चित रूप से लाभ प्राप्त होता है। इसके अलावा सिरप मेंटेट या मेमटॉन, ब्राह्मी रसायन, ब्राह्मी रसायन बहुत ही ऐसे रोगों में लाभ करता है। ब्राह्मी रसायन डाबर कंपनी बनाती है, आप डाबर के यहाँ से ये प्राप्त कर सकते हैं। एक चम्मच सुबह और एक चम्मच शाम को अनुपान के रूप में भी देवें और वैसे भी आप इसका सेवन करा सकते हैं। सुनीता कुंद्रा ने पूछा है कि अम्ल पित्त का ट्रीटमेंट के बारे में जानना चाहा है और उन्होंने ये भी कहा कि इसका मैं बहुत ट्रीटमेंट कर चुकी हूँ, उनको सूत शेखर और कामदुधा आदि जैसी दवाई दे चुका हूँ। लेकिन मैं आपको एडवाइस करना चाहूँगा, प्रत्येक रोग का लाइन ऑफ ट्रीटमेंट आपको आना चाहिए। उस लाइन ऑफ ट्रीटमेंट से चलेंगे तो रोगी को निश्चित रूप से आराम होगा। बशर्ते कि निदानों का जो सेवन पहले कर रहा था, आपको निदान वर्जन करना चाहिए, उन निदानों का सेवन नहीं करना चाहिए। व्याधि आमाशय उत्थो अयम कफ पित्ते तदाश्रये तस्माद आदित एवास मूलोच्छेदाय बुद्धिमान अक्षीण बलमांसस्य रक्तपित्तम दस्ता। माने अगर अम्ल पित्त है तो ये समझिए कि आमाशय समुत्थ व्याधि है और कफ पैत्तिक व्याधि है। व्याधि आमाशय उत्थोयम कफ पित्ते तदाश्रय तस्माद आदित एवास मूलोच्छेदाय बुद्धिमान अक्षीण बल मांसस्य वमनम संप्रकल्पेत नानो मन्या क्रमो यशांत एवं नाद्रते। सामान्यतः हम अगर पंचकर्म से संबंधित क्रिया कराई भी तो अम्ल पित्त में विरेचन कराते हैं, जबकि लाइन ऑफ ट्रीटमेंट में पहले वमन कराना है और वमन कराने के बाद फिर विरेचन कराइए। अगर ये दोनों प्रक्रियाएं आप विधिवत क्लासिकल मेथड से करते हैं और फिर इसके बाद आप दवाइयाँ देते हैं तो निश्चित रूप से पेशेंट में लाभ प्राप्त होगा। अरुणा वर्मा जी ने एक केस के बारे में जानना चाहा है कि एक लेडीज़ केस है, उनके पास thirty by thirty M M के फाइब्रॉइड है, क्या ट्रीटमेंट करें। निश्चित रूप से फाइब्रॉइड है तो हैवी ब्लीडिंग भी हो सकती है, एमसी के समय वेदना भी हो सकती है, उन लाक्षणिक ट्रीटमेंट भी साथ साथ में आपको करना है। इसके अलावा इसमें कांकाइन बटी आप देते ही होंगे, दो दो गोली कांकाइन और कांचनाद दो दो गोली दिन में दो बार दें। और इसके अलावा जो हम हमेशा कहते हैं कि जितनी ग्रंथियां फाइब्रॉइड हो तो इसमें लेखन बस्तियां देना चाहिए। तो इसके लिए त्रिफला 50 ग्राम, विडंग 30 ग्राम और गिलोय 30 ग्राम, त्रिफला, वायविडंग और गिलोय, इनका काढ़ा तैयार कर लें, थर्टी थ्री हंड्रेड कम से कम। और इसमें यवक्षार 10 ग्राम, गोमूत्र मिले तो वो भी आप 50 एम एल डालें, नहीं मिले तो यवक्षार से काम इसमें हो सकता है। तैल में सैंधवादी तैल सैंधव पाँच ग्राम, ये सब विधिवत ये बस्ती बना करके लेखन बस्ती आप लगातार पेशेंट को दें। प्रारंभ में एक अनुवासन लगा दें सैंधवादी तेल की और लास्ट में एक अनुवासन लगाएँ। बीच बीच में अनुवासन देने की आवश्यकता इसमें नहीं है। यह ट्रीटमेंट करते हुए पेशेंट के निदानों का वर्जन भी आपको कराते रहना चाहिए। प्रदीप विश्वकर्मा जी ने वेरिकोज वेंस के बारे में ही पूछा है, अभी उसकी चर्चा हो चुकी है। सुशील जायसवाल ने कर्णस्राव का ट्रीटमेंट के बारे में पूछा है। तो कर्णस्राव सबसे पहले उसकी साफ सफाई पर बहुत ध्यान देना है। एक बाजार में यव क्षार तेल आता है, क्षार तेल, इसको डाल करके और जो बाजार में स्टरलाइज बड्स मिलती हैं उसके द्वारा कर्ण को अच्छी तरह पोंछ लें, अच्छी तरह साफ करें और उसके बाद विल्वादी तेल का प्रयोग करें। विल्वादी तेल बहुत ही इफेक्टिव है, स्तंभक है, चरक का योग है ये। दिन में दो या तीन बार चार चार बूंद कानों में डालें और डालने के बाद प्रातःकाल फिर क्षार तेल डाल करके उसको साफ सफाई कर लें। तो जितना स्राव होगा, क्योंकि स्राव जो निकलता है उसको बाहर निकलना चाहिए, नहीं तो फिर से वो इन्फेक्शन पैदा करता है। इसके अलावा सारिवादी बटी और आरोग्यवर्धनी, ये भी उपयोगी ट्रीटमेंट है। सारिवादी और आरोग्यवर्धनी दो दो गोली दिन में दो बार। नीरज वशिष्ठ ने निरूह में कल्क के बारे में पूछा है। मैं वशिष्ठ साहब को धन्यवाद देना चाहूँगा, वो बड़े इसके माने वो पंचकर्म करते हैं। तो निरूह के जो घटक द्रव्य हैं उसमें पांच द्रव्य हैं घटक: मधु, स्नेहन, कल्काख्य, कसाय, आवाप तो क्रमात्। मधु, स्नेह, कल्क, कसाय और आवाप अर्थात प्रक्षेप द्रव्य, ये निरूह के घटक हैं। तो हर वस्तु में कल्क का उल्लेख है डालने का, लेकिन कभी-कभी कल्क का यदि वर्णन न दिया हो किसी वस्तु में तो एक अष्टांग संग्रह ने, अष्टांग हृदय ने कुछ औषधियों के नाम बताए हैं कि इसका कल्क आप डाल बना करके डालें बस्ती में, लेकिन कल्क तो डालना जरूरी है। पूतो यवानी फल विल्व कुष्ठ वचा सतावा घन पिपली नाम कलकई गुण क्षद्र कलकई गुण क्षौद्र घृतई है सतैल युक्ता सुखोषण लवनानी तश्चो। यानी इसमें अजवाइन है, बिल्व है, मदन फल है, वचा है, पिपली है, ऐसे सात द्रव्य हैं जिनको कल्क के रूप में अगर किसी वस्तु में कल्क का निर्देशन नहीं है तो इस इस कल्क का प्रयोग आप करा सकते हैं, लेकिन कल्क का डालना जरूरी है, तभी निरूह वस्तु में लाभ प्राप्त होता है।
यहाँ दिक्कत इस बात की है कि अगर कल्क डाला आपने तो आप एनीमा कैन से निरूह बस्ती नहीं दे सकते। सामान्यतः हमारे चिकित्सक एनीमा कैन से बस्ती देते हैं, जबकि वस्ती पुटक से बस्ती देना चाहिए। तो हम कभी-कभी उनको सलाह दे देते हैं कि ये कल्क जो है, जो काढ़े की औषधियाँ हैं, उसी में डाल दीजिए, तो कम से कम उनका कुछ प्रभाव तो आ ही जाएगा। लेकिन वास्तव में क्लासिकल मेथड यही है कि आप वस्ती पुटक के माध्यम से देंगे तो मधु स्नेहन कलकाख कसा वाप्तो क्रमात्, ये आ, आप जो है समझ सकते हैं। माक्षिकम लवणम स्नेहम कलकम क्वाथम इति क्रमात्, सभी में कल का उल्लेख है, कल का तो देना ही चाहिए। तो आपका ये बहुत क्लासिकल प्रश्न है और आप पंचकर्म करते हैं, ये जानकर बड़ी खुशी हुई। विकास जायसवाल ने विकास जायसवाल ने पूछा है कि बसंत कुसुमाकर जो कल्प विधि से आप दे रहे हैं, अगर पाँच ग्राम तक बढ़ाएंगे तो क्या किडनी में इफेक्ट नहीं पड़ेगा? बिल्कुल नहीं पड़ेगा, इसलिए क्योंकि हमने धीरे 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 दिया है, तीस मिलीग्राम फिर साठ मिलीग्राम, तो संबंधित ऑर्गन जो है अभ्यस्त हो जाता है उसको निकालने के लिए, इसलिए कोई परेशानी नहीं है। लेकिन फिर भी यदि ऐसा आपको कोई लगता है कि आप पाँच ग्राम तक पहुंचाएंगे तो ऐसा तकलीफ हो सकती है, तो आप तीन ग्राम तक आगे बढ़ाइए, चार ग्राम तक आगे बढ़ाइए, फिर वहाँ से कम करिए। ऐसे बार बार कल्प का कम ज़्यादा करते हुए आप प्रयोग कर सकते हैं। ये बिल्कुल नियम नहीं है कि पाँच ही ग्राम तक। कई पेशेंट ऐसे हैं कि अगर ज़्यादा बढ़ा सकते हो तो ज़्यादा ले जा सकते हैं, पर मेरा मेरा एक्सपीरियंस पाँच ग्राम तक का है। और साथ में चूँकि हम करेला भी देते हैं, करेला स्वरस, वह भी किडनी में कार्य करता है और हो सकता है कि उससे इसके साइड इफ़ेक्ट ना होते हों। मेरे एक मित्र हैं, नाम नहीं लेना चाहूँगा, अहमदाबाद में, वो तो बृहदबाद चिंतामणि पाँच पाँच ग्राम देते हैं एक दिन में। मेरे को ताजुब हुआ। अब मैंने पेशेंट को देखा, उनको लाभ प्राप्त होता है, लेकिन ऐसा गुस्ताखी हमको आपको नहीं करना चाहिए। पेशेंट को ध्यान में रखते हुए सारा ट्रीटमेंट हमको करना चाहिए। विनोद गुप्ता जी ने एक पेशेंट के बारे में पूछा है कि उसको ब्लड प्रेशर भी है, डायबिटीज़ भी है और पाल्पिटेशन भी है, ये तीनों लक्षण साथ में क्या ट्रीटमेंट दें? तो इसमें मैं आप सजेस्ट दूंगा कि सबसे पहले आप विरेचन करा दीजिए। विरेचन में ब्लड प्रेशर के लिए, पाल्पिटेशन के लिए और शुगर के लिए, तीनों के लिए लाभप्रद है। आभ्यंतर स्नेहपान पंचतिक्त घृत से, विरेचन कल्प में जैसे मैं बार बार बोलता हूँ, कुटकी, निशोथ और छोटी हरड़, इनको 20-20 ग्राम लेके काढ़ा बनाइए, कैस्टर ऑयल मिलाइए करीब 40 एम एल, आवश्यकता पड़े तो इच्छा विधि रस भी मिलाइए और विरेचन करा दीजिए। विरेचन करने के बाद संसर्जन क्रम संभव हो तो शिरोधारा भी कराइए, नहीं तो कम से कम शिरो अभ्यंग या पिचु धारणा तो शिरा प्रदेश में कर ही सकते हैं।
रस योगों में ब्लड प्रेशर है तो इसमें प्रवाल पिष्टी और तृण पंचमूल तृण अकीक पिष्टी, प्रवाल पिष्टी और अकीक पिष्टी, और एक आती है तृणकांत पिष्टी। तो अकीक या तृणकांत पिष्टी दोनों में से कोई एक लेकर के, मान लीजिए प्रवाल पिष्टी 250 तो तृणकांत पिष्टी 250 और इसमें नागार्जुनाभ्रस 125 मिलीग्राम, नागार्जुनाभ्रस। तो ये तीन योग आपने बनाए। पहला प्रवाल पिष्टी 250 मिलीग्राम, नागार्जुनाभ्रस 125 मिलीग्राम और तृणकांत पिष्टी 250 मिलीग्राम। ये एक खुराक हुई। ऐसे दिन में तीन बार या चार बार इसका प्रयोग हम कर सकते हैं। इसके अलावा जो सिम्टम्स हो, लाक्षणिक चिकित्सा भी, जैसे शुगर बढ़ी हुई है तो शुगर की जो दवाई आप दे रहे हैं वो आप देते रहिए। दूसरा, घबराहट ज़्यादा हो तो सरंग पानी का सेवन करें। जो जो लक्षण मिलें उस लक्षण को आप करते जाएं, लेकिन डायबिटीज़ और ब्लड प्रेशर इसका नियमित रूप से आप परीक्षण करते हुए अपनी दवाई दवाइयों का सेवन कराएं। चिराग व्यास जी ने पुंसवन संस्कार के बारे में पूछा है, तो मैंने दो तीन पेशेंट में किया है और बड़ा अच्छा लाभ भी प्राप्त हुआ, लेकिन मैं संशोधन के बाद पुंसवन संस्कार करने के लिए आपको कहूँगा। पहले आप पंचकर्म अर्थात वमन, विरेचन और कालबस्ती न देकर योग बस्ती, आठ बस्ती, ये लगभग बाईस तेईस दिन की ये चिकित्सा है। इसको करने के बाद आप पुंसवन संस्कार करें। शास्त्रों में जो पुंसवन संस्कार बताया है वो गर्भ अच्छा हो, पुष्ट हो, हृष्ट पुष्ट हो, तो इसलिए संस्कार किया जाता है। लेकिन बाद में लोगों ने इसको पुत्रोत्पत्ति के लिए भी इसका प्रयोग किया जा सकता है। मेरा जो एक्सपीरियंस है मैं बता रहा हूँ आपको, गर्भाधान के तीसरे महीने में ये पुंसवन संस्कार किया जाता है, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि चार महीने तक लिंग भेद गर्भ में नहीं प्राप्त होता है। इसके लिए बहुत सारी औषधियाँ हैं, लक्ष्मण आदि, जो कि मिलती नहीं हैं आजकल, लेकिन वटशुंग, ये बरगद में आप देखे होंगे सफ़ेद जड़ें होती हैं, उसके अग्रभाग को आप तोड़ लीजिए और लगभग दस ग्राम और गोदुग्ध में इसको पीस दीजिए, बारीक कर दीजिए। उसके बाद इसको छान लीजिए और ऐसा प्रमाण है कि सूर्योदय के पहले दक्षिण नासा में, दक्षिण नासा में चार बूंद इसको प्रक्षेपित कर दे, प्रतिदिन सात दिन तक, प्रतिदिन सात दिन तक ये करें सूर्योदय के पहले। वटशृंग ले लें करीब दस ग्राम, गोदुग्ध में पीस लें, छान लें और चार चार बूंद नस्य प्रातःकाल सूर्योदय के पहले करें। एक योग और है जो इसके साथ आपको लेना चाहिए, इससे गर्भ बड़ा हृष्ट पुष्ट होता है। और ये जो मैंने दक्षिण नासा में डालने के लिए कहा तो ये शास्त्र कहता है ये पुत्रोत्पत्ति के लिए है। यदि वाम नासा में आप प्रक्षेपित करेंगे नस्य तो वो लड़कियों के लिए होता है। तो ये तो मैं सजेशन नहीं करूँगा, लेकिन गर्भ के पोषण के लिए ये पुंसवन संस्कार करना चाहिए। इसमें वटशुंग, गिलोय, कोमल पत्ते पीपल के। वटशुंग करीब 10 ग्राम ले लीजिए, गिलोय 10 ग्राम और पीपल के पत्ते पाँच कोमल, इन सबको बारीक पानी के साथ अच्छा पीस लीजिए। और सूर्योदय के पहले सूंघने को लिए बोलिए पेशेंट को और एम्प्टी स्टमक में ही इसको पान कर लें। ऐसे लगातार इक्कीस दिन तक ये योग लेना चाहिए। इससे गर्भ जो है वो पुष्ट होता है, सुंदर होता है और शास्त्र कहता है कि बड़ा बुद्धिमान व्यक्ति होगा यदि इस प्रकार का ट्रीटमेंट आप उसको करते हैं। पंकज अग्रवाल पंकज अग्रवाल ने श्वेत प्रदर के ट्रीटमेंट के बारे में पूछा है। श्वेत प्रदर प्रयास मैं करूंगा कि एक पूरा इसका क्लास ले लें, लेकिन मैं अपना अनुभव आपको बताना चाहता हूं। श्वेत प्रदर में मुलहठी, आंवला, हरड़ बहेड़ा, फिर से बोलता हूँ, मुलैठी, आंवला, हरड़ बहेड़ा, लोध्र, मोथा और फिटकरी। मुलैठी, आंवला, हरड़ बहेड़ा, आंवला, लोध्र, मोथा और फिटकरी, इनको समान भाग लेके बारीक चूर्ण कर लें और एक एक चम्मच दिन में तीन बार शहद के साथ इसको चटाएं। आप देखेंगे विद इन ट्वेंटी वन डेज श्वेत प्रदर में आशातीत लाभ प्राप्त होता है। एक छोटा सा योग और है, तिल चूर्ण, सफ़ेद तिल चूर्ण पाँच ग्राम मधु के साथ इसको चटाएं दिन में दो या तीन बार। एक तीसरा योग है पिपली चूर्ण, लौह भस्म, हरड़ चूर्ण, इनकी बराबर बराबर मात्रा में ले लें और चूर्ण बना लें। फिर से बोलता हूँ, पिपली चूर्ण, लौह भस्म और हरड़ चूर्ण बारीक चूर्ण बना लें। एक एक चम्मच दिन में दो या तीन बार मधु के साथ इसका सेवन कराएं। छोटा सा योग और है, मुलैठी और सौंठ, मुलैठी और सौंठ इसका बारीक चूर्ण कर लें। इसको मधु के साथ या चावल के पानी के साथ इसका सेवन कराएं।
और बाकी जो आप ट्रीटमेंट दे रहे होते हैं, प्रदरांतक लौह, बोलबद्ध रस, मंडूर भस्म, सूत शेखर, जो आप ट्रीटमेंट दे रहे हैं वो देते रहिए। पुष्यानुचूर्ण भी बहुत इसमें उपयोगी है, पाँच पाँच ग्राम दिन में तीन बार। बस इतना समझ लें कि पेशेंट को ऐसी काउंसलिंग करें कि वो बहुत जल्दी ना बचाए। पेशेंट चाहता है कि मैं एक दिन में ठीक हो जाऊं, एक हफ्ते में ठीक हो जाऊं, ऐसा नहीं है। उसको ये समझाइए कि आपको ये श्वेत प्रदर कब से है, वो बोलेगी छः महीने से, साल भर से, तो कम से कम उतना टाइम तो लगेगा ठीक होने में। ऐसा काउंसलिंग करके यदि पेशेंट को देंगे तो निश्चित रूप से रोगी को लाभ प्राप्त होगा। रुचि साहू ने जिज्ञासा प्रकट की है कि हीमोग्लोबिन बढ़ाने के लिए कौन सा ट्रीटमेंट हो सकता है। तो एक बड़ा साधारण योग मैं बता रहा हूँ। पुराना गुड़ दस ग्राम, मंडूर भस्म दस ग्राम, काला तिल दस ग्राम और पिपली बीस ग्राम। फिर से मैं बोल रहा हूँ, पुराना गुड़ दस ग्राम, मंडूर भस्म दस ग्राम, काला तिल दस ग्राम, पिपली चूर्ण बीस ग्राम। इन सबको मिला करके एक एक ग्राम की गुटका बना लें। ऐसे एक गुटका सुबह, एक गुटका शाम, लगातार इक्कीस दिन तक इसका सेवन कराएं। इसके अलावा एक और योग है, हरित की दस ग्राम गोमूत्र के साथ इसका सेवन कराएं, हरित की हरण, इससे भी हीमोग्लोबिन बढ़ता है। बाकी जो खान पान में सुधार आपको करना है वो करते रहिए। और इसमें नवाइस लौ, नवाइस लौ बहुत है, क्योंकि इसमें सिर्फ लौ भर नहीं है, इसमें अन्य चीज़ भी है, नौ अन्य चीज़ भी है। तो नवाइस लौ, प्रवाल पिष्टी, गिलोय सत्व, नवाइस लौ दो सौ पचास, गिलोय सत्व दो सौ पचास मिलीग्राम और मुक्ता प्रवाल पंचामृत एक सौ पच्चीस मिलीग्राम। ऐसी यह एक मात्रा दिन में दो तीन बार च्यवनप्राश के साथ इसका सेवन कराना चाहिए, तो निश्चित रूप से इसमें हीमोग्लोबिन रोगी का बढ़ जाता है। इसके अलावा इस कार्यक्रम को निरंतर सुन रहे हैं, इनका आशीर्वाद दे रहे हैं हमारे विजय जाधव जी, बहुत प्रोफेसर हैं, बड़े वरिष्ठ चिकित्सक हैं, निरंतर उत्साहित करते रहते हैं। महेश दाधीच, ये उद्भट विद्वान हैं द्रव्यगुण के। उत्कर्ष वर्मा जी, संध्या पांडे, राजेंद्र कुंद्रा, जे एन नौटियाल जी, विनय मित्तल, अनुराग सिंह चंदेल, चरित मूर्ति, कल्पना जी, सायराम पुट्टूर, ईशा सूरी, भूक्या रवि, अमर शुक्ला जी, पंकज जी, पंकज अग्रवाल जी, रीना शर्मा जी, पवन जोशी, पवन जोगी, नीरज वशिष्ठ जी, मीनाक्षी जिंदल, मृत्युंजय तिवारी, स्वाति, त्यागी, भावना सिंह सिन्हा और अन्य जो नाम मेरे से छूट गए हों, वो सब बड़े निरंतर इस कार्यक्रम को देख रहे हैं। आपको बहुत बहुत साधुवाद। इसी प्रकार ज्ञान गंगा में डुबकी लगाते रहिए। निश्चित रूप से कहीं ना कहीं आपको कुछ ना कुछ इन व्याख्यानों से अवश्य मिलेगा। अब आइए आज कंपवात पर चर्चा करेंगे। कंपवात ये बुढ़ापे में तो होता ही है, ज़्यादातर ट्रेमर्स हो जाते हैं, उसको सेनाइल ट्रेमर्स कहते हैं। लेकिन पर पार्किंसन जरूरी नहीं है कि बुढ़ापे में ही हो, हर हर एज में ये रोग हो सकता है। इसको पार्किंसन से तुलना हम कर सकते हैं। बृहत्त्रयी में इसका वर्णन ज़्यादा नहीं है। मानव निदान में बहुत ही छोटे रूप में इसका वर्णन है। उनके अनुसार सर्वांग कंप अथवा केवल सिर में कंपन को वेपथु या कंपवात कहते हैं। यानी सर्वांग अंग में, पूरे अंगों में या सिर में कंपन हो या ट्रेमर्स हो, उसको कंपवात के नाम से कहा गया है। आधुनिक दृष्टिया भी आप पार्किंसंस के जो विभाव भेद देखेंगे उसमें यही है, एक तो सर्वगत पूरे शरीर में कंपन हो, पूरे शरीर में ट्रेमर्स हो या सिरह प्रदेश में ट्रेमर्स हो। तो माधव निदान भी बहुत ही अच्छा ग्रंथ है और बिल्कुल आधुनिक से इसको मिलाया जा सकता है। माधव निदान के आधार पर सर्वांग कंपः शीर्षो वायु वेपथुर संज्ञकः, निश्चित है यह वात कफ जन्य रोग कहलाता है। इसके जो मुख्य कारण हैं, आधुनिक दृष्टि यदि देखें पार्किंसंस के, तो idiopathic paralysis agitans, post cephalic post cephalic Parkinson's, trauma, head injury, carbon monoxide का intoxication, metallic poisoning, drug poisoning, इनके कारण ये पार्किंसन जैसी व्याधि, कंपवात जैसी व्याधि उत्पन्न हो जाती है। इसमें मुख्य लक्षण जैसा मैंने पहले बताया, जनरलाइज्ड ट्रेमर्स या लोकलाइज्ड या सिरा प्रदेश में ही ट्रेमर, दो प्रकार का पार्किंसन के लक्षण आजकल प्राप्त होते हैं। चिकित्सा दृष्टिकोण से देखें तो लाइन ऑफ ट्रीटमेंट इसका है स्नेहन, स्वेदन, अनुवासन बस्ती, ब्रह्मण बस्ती, रसायन और बाजीकरण औषधियों का प्रयोग। तो स्नेहन में ब्राह्मी घृत, ब्राह्मी घृत का संशमनार्थ 10 से 20 मिलीलीटर भोजन के आधा घंटा पहले गर्म करके इसका सेवन करें, अनुपान उष्ण जल। ब्राह्मी घृत का सेवन आभ्यंतर। वायु अभ्यंग के लिए चंदन बलाक्षादि तैल, इससे बाह्य अभ्यंग करें नित्य प्रतिदिन।
और ज़्यादातर इसमें स्वेदन में सर्वांग स्वेद और षष्टिकशाली स्वेद, सर्वांग स्वेद, षष्टिकशाली स्वेद, तिल मांस पिंड स्वेद, ये प्रयोग करें। इसके अलावा सर्वांग धारा महामास तैल से, नारायण तैल से या अश्वगंधा बला तैल से सर्वांग धारा करें। इसके बाद इसमें उद्वर्तन करें। उद्वर्तन बहुत ही अच्छी चिकित्सा है। अश्वगंधा, शतावरी, मुलहठी, हल्दी मिला करके इन चार औषधियों का उद्वर्तन करें, ऊर्ध्व गति से अभ्यंग। लेकिन पहले थोड़ा सा अभ्यंग कर लें, तैलाभ्यंग, और उसके बाद फिर उद्वर्तन करें। वस्ती में अनुवासन वस्ती इसमें दी जा सकती है। अनुवासन के रूप में अश्वगंधा बला तैल या बला तैल या अश्वगंधा अलग अलग मिले, उनका भी प्रयोग आप इसमें कर सकते हैं। अनुवासन जैसा आप जानते हैं thirty M L, thirty M L से सिक्सटी एम एल आप अनुवासन की वस्ती में ग्यारह ग्यारह दिन के तीन कोर्स करें तो निश्चित रूप से रोगी को आराम प्राप्त होता है। एक है ब्रह्मण वस्ती जो कि हम प्रयोग करते हैं। इसमें केमाच बीज, अश्वगंधा, मुलहठी और शतावरी। फिर से रिपीट करता हूँ, केमाच बीज, मुलहठी, अश्वगंधा और शतावरी प्रत्येक 50-50 ग्राम लेके 300 एम एल काढ़ा बनाइए। 300 एम एल काढ़े में ब्राह्मी घृत 50 एम एल, शहद 50 एम एल, सैंधव 5 ग्राम मिला करके विधिवत बस्ती बनाइए और इसको भी आप लगातार दे सकते हैं। इसके बाद सिद्ध बस्ती भी इसमें बहुत उपयोगी है। सिद्ध बस्ती के द्रव्यों में अश्वगंधा और केवाच बीज और मिला दिया जाता है। इसमें यव, कोल, कुलत्थ, पिपली और मुलेठी और साथ में अश्वगंधा और केवाच बीज, ऐसी सात औषधियाँ होती हैं। फिर से मैं रिपीट करता हूँ, यव, कोल, कुलत्थ, पिपली, मुलैठी, अश्वगंधा और केवाच बीज प्रत्येक 20-20 ग्राम लेके 300 एम एल काढ़ा बना लीजिए, 400 एम एल काढ़ा बना लीजिए और इसमें 200 एम एल दूध डालिए इस काढ़े में और दुग्ध दुग्ध शेष रहने तक इसको पकाइए, अर्थात 200 एम एल दूध बच जाएगा। और इसमें 200 एम एल दूध में ब्राह्मी घृत करीब 50 एम एल, शहद 50 एम एल, इसकी आप क्षीर बस्ती दें। तो मान लीजिए आपने सात दिन अनुवासन बस्ती दी, सात दिन जो मैंने आपको केवाच, अश्वगंधा, मुलैठी वाली बस्ती ये दीजिए, पश्चात भी क्षीर बस्ती। ऐसा मैनेज करके पेशेंट को काउंसलिंग करते हुए ट्रीटमेंट को मैनेज करें।
ये बड़ा इफेक्टिव ट्रीटमेंट है। इसके अलावा ब्राह्मी बटी दो गोली सुबह शाम को, बलारिष्ट, अश्वगंधारिष्ट, इन दोनों आसोरिष्टों का प्रयोग आप कर सकते हैं। बदल बदल के ट्रीटमेंट देना चाहिए। योगों में वातकुलांतक, योगेंद्रस और गिलोय सत्व। वातकुलांतक 60 मिलीग्राम, गिलोय सत्व 250 मिलीग्राम, योगेंद्र रस 60 मिलीग्राम। ऐसी दिन में तीन बार ब्राह्मी रसायन के साथ इसका सेवन रोगी को कराएं। कौच पाक बाजार में मिलता है। कौच, कौच मीन्स जो कौच बीज होते हैं उसका पाक बनता है। ये पाक भी बड़ा उपयोगी है। एक चम्मच सुबह शाम दूध के साथ सेवन कराएं। इसके अलावा एक और व्यक्तिगत मेरा प्रयोग है भीमसेनी कपूर। भीमसेनी कपूर 250 से 500 मिलीग्राम लेकर के घृत में मिलाकर इसका सेवन प्रातःकाल सायं करना चाहिए। यह भी बड़ा उपयोगी चिकित्सा है। ये तो हुई कंपवात के बारे में। आइए विश्वाची के बारे में भी थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। लक्षणानुसार इसकी तुलना रेडियो अल्नर न्यूराइटिस के रूप में की जा सकती है। सुश्रुत ने इसका वर्णन किया है। बाहु के पृष्ठ भाग से आरंभ होकर अंगुलियों के पृष्ठ भाग पर्यंत तथा प्रकोष्ठ और हाथ के सामने वाले भाग की कंडरा को दूषित करते हुए हाथों के कर्म को क्षय प्रदान करती हैं, या ठीक कर्म क्षय हो जाता है। इस रोग का नाम है विश्वाची। तलम प्रत्यंगुला नाम कंडराम बाहो पृष्ठतः बाहो कर्म क्षय करी विश्वाची चेती स उच्यते। आधुनिक मत अनुसार हाथ की पेशियों में मोटर फंक्शन प्रभावित होता है, मोटर फंक्शन इसमें नहीं होता है और इसी को हम विश्वाची या रेडियल अथवा अल्नर न्यूराइटिस या रेडियो अल्नर न्यूराइटिस कह सकते हैं। जब इनका पैरालिसिस होता है तो हाथों में ये प्रभाव प्राप्त, प्राप्त होता है। हाथ के आकुंचन प्रसारण नहीं होता है न्यूराइटिस की वजह से, और रोगी में जलन की अनुभूति, वेदना की अनुभूति रिष्ट प्रदेश में होती है। लक्षणों में हस्ततल के अंत भाग हस्ततल के अंत भाग की कंडराओं में विकृति हो जाती है। बाहु के प्रसारण और आकुंचन में कठिनाई होती है। हाथ की पेशियों में कर्मक्षय हो जाता है, काम करना बंद हो जाते हैं। प्रायः एक हाथ से ये विश्वाची उत्पन्न होती है, परंतु कभी-कभी दोनों हाथ में भी इसका प्रभाव पड़ सकता है। ये जो ज़्यादा कंप्यूटर का काम करते रहते हैं हाथों के द्वारा, उनको ये रोग ज़्यादा होता है विश्वाची।
चिकित्सा में चिकित्सा सिद्धांत है इसका अभ्यंग, स्वेदन, वस्ती, नस्य कर्म और शमन। अभ्यंग, स्वेदन, वस्ती, नस्य कर्म और शमन। अभ्यंग के रूप में महानारायण तैल या सहचरादि तैल, इससे अभ्यंग करना चाहिए। स्वेदन में पत्रपिंड स्वेद इसमें अपेक्षित है। पत्रपिंड स्वेद, निर्गुंडी, एरंड पत्र और अर्कपत्र, इसको विधिवत विधिवत इसका पाक करके पत्रपिंड स्वेद करें और संभव हो तो पत्रपिंड के बाद नाड़ी स्वेद भी आप कर सकते हैं। जैसा मैंने पहले भी कहा है कि वातव्याधियों में मृदु विरेचन कराना चाहिए। मृदु विरेचन के रूप में एरंड तैल थर्टी एम एल और गोदुग्ध हंड्रेड एम एल इसको लेकर के प्रातःकाल खाली पेट में देवें। अगर आपने आभ्यंतर स्नेहपान नहीं कराया तो कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि एरंड तैल स्वयं स्नेह है, इसे इसमें शरीर में रुक्षता नहीं बढ़ती है, इसलिए आप डायरेक्ट विरेचन इससे करा सकते हैं। वस्ती में अनुवासन वस्ती सहचर तैल की थर्टी एम एल के ग्यारह वस्ती के ऐसे तीन कोर्स आप दीजिए। ग्यारह वस्ती दीजिए, ग्यारह ग्यारह दिन रेस्ट पीरियड, फिर ग्यारह फिर ग्यारह दिन रेस्ट पीरियड, ऐसे तीन कोर्स देने से निश्चित रूप से आराम प्राप्त होता है। अनुवासन वस्ती सहचर तैल से थर्टी एम एल भोजन के बाद तीन कोर्स ग्यारह ग्यारह दिन के। नस्य में दो दिन स्नेह नस्य करना है और तीसरे दिन शोधन नावन करना है। नावन नावन नस्य के दो भेद हैं, स्नेहनम शोधनम चैव दुविधम नावनम स्मृतम। जो शोधन द्रव्यों से सिद्धित हो वो शोधन नावन, जैसे वचा तैल, विडंग तैल, षडबिंदु तैल, ये शोधन नस्य है, शोधन नावन। तो दो दिन स्नेह नस्य करें अणुतैल से, चार चार बूंद प्रातः डालें। सायं भी आप डाल सकते हैं स्नेह नस्य को, लेकिन जब शोधन नावन कर रहे हैं अर्थात वचा तेल से या षडबिंदु तेल से कर रहे हैं, इसके लिए वचा तेल श्रेष्ठ है। तो वचा तेल की मात्रा छः से आठ बूंद और शोधन नावन के पहले जो नस्य कर्म के पूर्व कर्म है वो निश्चित रूप से करना चाहिए। स्नेह नावन में सारे पूर्व कर्म करना आवश्यक नहीं है, लेकिन शोधन का जब करेंगे तो आपको पूर्व कर्म करना आवश्यक है। ऐसा इक्कीस दिन तक नस्य आप देना चाहिए या दे सकते हैं। योगों के रूप में एकांग वीरस, महावात गजांकुश और पिपली चूर्ण। एकांग वीरस 125 मिलीग्राम, महावात गजांकुश 125 मिलीग्राम और पिपली चूर्ण 5 ग्राम, ये एक मात्रा है। ऐसी दो या तीन मात्राएं शहद के साथ सेवन कराएं। इस योग से ठीक ना हो तो बृहदवात चिंतामणि 60 मिलीग्राम, गिलोय 250 मिलीग्राम और महावात विध्वंसन 125 मिलीग्राम। फिर से रिपीट करता हूँ, बृहदवात चिंतामणि 60 मिलीग्राम, गिलोय सत्य 250 मिलीग्राम, महावात विध्वंसन 125 मिलीग्राम। ऐसी ये एक मात्रा हुई। ऐसे दिन में दो या तीन मात्राएं इसका सेवन करा सकते हैं शहद के साथ। महायोगराज गुग्गुल भी इसमें लाभान्वित कर सकती है। इसके अलावा नियो, नियो में चूंकि कुचला रहता है इसलिए नियो भी लाभप्रद है। आसो अरिष्ट में बलारिष्ट, अश्वगंधारिष्ट दो दो चम्मच अर्थात चार चम्मच, चार चम्मच पानी भोजन के बाद दोनों टाइम देवें। रसायनों में ब्राह्मी रसायन और आमल की रसायन, ये भी क्योंकि वातव व्याधियों में रसायन औषधियाँ बहुत ही लाभ करती हैं। और चरक भी कहते हैं यदि वातव व्याधियों में वातनाशक औषधियों से प्रभाव से काम न चल पा रहा हो तो फिर रसायन औषधियों का अर्थात शुद्ध शिलाजीत रसायन, आमल की रसायन, ब्राह्मी रसायन आदि का सेवन कराने से निश्चित रूप से लाभ प्राप्त होता है। तो आज इस विषय को यहीं समाप्त करते हैं, वाणी को विराम देता हूँ। आपने बड़े ध्यानपूर्वक सुना, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। फिर कल हम आपके सामने उपस्थित होंगे। शायद कल सेमिनार टाइप का रूप दिया है स्वरूप, वेबिनार टाइप का, तो कल हम उसमें उपस्थित होकर के आप सबके जो पंचकर्म से संबंधित प्रश्न हैं, मैं फिर से रिपीट करता हूँ, पंचकर्म, क्योंकि मैंने हर रोग में पंचकर्म से संबंधित चिकित्सा बताई है। अगर पंचकर्म कराने में कोई तकलीफ हो रही हो, किसी विधि के बारे में जानना हो, तो ज़रूर आप प्रश्न करें, लेकिन मैं चाहूँगा कि पंचकर्म में ही लिमिटेड रहें, रोगों पर ज़्यादा न जाएं, क्योंकि रोगों में ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ कि इसमें क्या चिकित्सा करना है। इन्हीं शब्दों के साथ बहुत बहुत नमस्कार।